जबलपुर के गड़ा थानक शेत्र में हुई एक चोरी के मामले में सुने मकान को बनाया गया निशाना चोरी में सोना चांदी जिसकी जिनकी मिमत 25 लाख बताई जा रही है घटना के पश्चात पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है और अपराधियों की खोज में जुट गई है सचोरी के मामले में अभी तक कोई गिरफतारी नहीं हुई है लेकिन पुलिस ने शीग्रों ने पकड़ने का वादा किया है जबलपूर से अंकित श्रिवास्तव की रिपोर्ट करें पूरे आके दूसाइनकित वायां पर पूरे ज्यब्राध बगई पूरे लाकर के हमां यहां पर करें और उन्हें दर्वाजा तुरूं के यहां से आये हुए तो पच्चिसलाग के लगभघ की छोडी हुई है क्या क्या चोडी हुआ है तीन मोटे मोटे कंट कड़ी एक आथ के दोसीए च्छै कड़े गए हैं तोटल दो मंगालसूत्र थे और और तीन मंगल सुत थे तो जुमके थे दो जोड़ी रिंग थे चैन थी और कड्डोरा था पायल का और अंगूटियां थी तीन या चार अंगूटी रही तो पूरी घटना कहा की है यह हमारे बिरंद पूरी बाड गढ़ा मजज़ते पीछे हमारा मकान है पर उनने आके वकायत इंकौरी की उपर जाके हमने रपोर्ट दाज गिया है आपका नाम अनियलकांत चौबे यह सिकायत पेस किये कि वो कहीं बाहर गए हुए थे तो 21 की दर्मियानी रात उनके घर में चोरी हो गई है जब 21 को वापस सुबे अपने घर में चेक किया तो करीब 50,000 रुपे नगत और सोने चांदी के जेवर चोरी हो गए है मध्यप्रदेश और 36 गड़ दोनों ही महत्वपून राज्ये हैं जो भारतिय राजनीती, सामाजिक और आर्थिक द्रिष्टी से महत्वपून भूमिका निभाते हैं इन राज्यों के विशेश समाचार और घटना क्रमों की सटीक और ताजा रिपोर्टिंग के लिए न्यूज स्टार एक प्रमुख स्रोध के रूप में सामने आता है न्यूज स्टार आपको मध्यप्रदेश और 36 गड़ की सभी ताजा खबरों से अपडेट रखें